केंद्रिय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के खिलाफ राज्यसभा में विश्यजा धिकार हनन का नोटिस जारी हुआ है सूत्रों से मिरी जानकारी के अनुसार NCRT की पुस्तकों से प्रस्तावना को हटाये जाने के मुद्दे पर संसद जैराम रमेश ने ये नोटिस जारी किया है इसके साथ ही उन्होंने केंद्रिय शिक्षा मंत्री पर राज्यसभा को गुमरह करने के भी आरोप लगाए है